हेलो एवरीवन, CommerceAdhhyan में हम देखने वाले हैं Machine Hour Rate में जो Question No. 11 है उसको सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। Question No. 10 हमने डिस्कस किया था, उसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, उन्होंने कहा है कि मैम प्लीज़ आगे के जितने भी क्वेश्चन हैं Machine Hour Rate के उन्हें भी सॉल्व करें। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो को कि कैसे इसको सॉल्व करना है। तो पहले क्वेश्चन को हम अच्छे से रीड कर लेते हैं, उसको समझ लेते हैं, उसके बाद हम करेंगे इसको solve. Okay, find out the machine hour rate from following information. So information नीचे गिवन है वो देख लेते हैं। Cost of machine rupees nineteen thousand, machine की जो कॉस्ट है वो है उन्नीस हज़ार रुपये। Installation expenses rupees fifteen hundred. Installation expenses that means कि जब कभी भी हम कोई मशीन लेकर आते हैं तो उसको जब लगाते हैं, ठीक है, कहीं पर जहाँ पर भी उसको रखना है, लगवाना है, तो उस पर कुछ खर्चा आया हुआ है जो कि है पंद्रह सौ रुपये। Scrap value at the end of rupees twenty five hundred. Scrap value क्या यहाँ पे मतलब है, जो ख़राब वैल्यू होती है मशीन की वो है पच्चीस सौ रुपये। तो मशीन की कॉस्ट में उसका जो इंस्टॉलेशन एक्सपेंसेस होता है इंक्लूड हो जाएगा, और जो स्क्रैप वैल्यू होती है ये हमेशा माइनस हो जाती है मशीन की कॉस्ट में से। ठीक है, इतना क्लियर हो जाएगा। इतना ट्रीटमेंट करने के बाद मीन्स नाइनटीन हंड्रेड प्लस फिफ्टीन हंड्रेड माइनस twenty five hundred करेंगे तो एक्चुअल कॉस्ट ऑफ मशीन आ जाएगी। लाइफ ऑफ मशीन टेन ईयर्स, ये जो मशीन है इसकी जो लाइफ टाइम है वो दस साल है। लाइफ टाइम का मतलब है कि ये दस साल तक अच्छे से वर्क करेगी, ठीक है ना, ten years. Working hours
In the year 1800। तो जो एक मशीन है ना, तो उसका जो वर्किंग आवर्स है वो है 1800 घंटे। Okay.
So annual repair rupees four hundred fifty, आपका जो एनुअल रिपेयर अमाउंट है वो है चार सौ पचास रुपये। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं point. Water charges hundred litre per working hours at fifty पैसे पर थाउजेंड लीटर। कहने का मतलब है इनका कि एक घंटे में जब वो मशीन चलती है तो वाटर जो लेती है वो लेती है सौ लीटर एक घंटे में, और पचास पैसे जो ले रेट है वो है एक हज़ार लीटर का। तो हमें एक लीटर का रेट पता करना हो तो एक लीटर कितने का हो, कितने पैसे का है, ये कैसे पता करेंगे आप? सो फिफ्टी पैसे डिवाइड बाई थाउजेंड लीटर करिएगा, क्योंकि पचास पैसे ना एक हज़ार लीटर का है, तो एक लीटर का मालूम करना है तो क्या करेंगे, पचास पैसे डिवाइड बाई थाउजेंड लीटर लीटर, और हमें चाहिए कितने लीटर का अमाउंट, सौ लीटर का, सो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करेंगे। Clear. One operator employed at rupees four hundred per month operates two machines. Operator जो हैं, एक ऑपरेटर जो हैं वो एम्प्लॉयड हैं मशीन्स पे, और उनका चार सौ रुपये पर मंथ का बनता है, जो भी सैलरी बनती है, ठीक है। और दो मशीन्स ऑपरेट करते हैं वो, तो क्या करेंगे आप, पहले तो ये पर मंथ है तो आप ईयरली कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे एनुअली गिवन है आपका जो भी वर्किंग आवर्स है वो एनुअली गिवन है, तो हमें हर एक्सपेंसेस को एनुअल करना होगा जो पर मंथ है। सो फोर हंड्रेड पर मंथ है तो फोर हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व करेंगे तो बारह चौक अड़तालीस, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट हंड्रेड आ जाएगा।
उस 4800 को हम टू मशीन से डिवाइड करेंगे क्योंकि हमें एक मशीन का working hour rate find out करना होता है एक मशीन का ईयरली, ठीक है, कि एक मशीन एक घंटे में आ, साल भर, सॉरी एक मशीन एक साल चल रही है तो वो एक घंटे में कितना खर्च आता है उस पर, ठीक है, ये चीज़ निकालना होता है। So 400 multiply by 12 and divide by 2 करिएगा, two machines. Clear. Next point is one supervisor employed at rupees 900 per month supervisors two operator operators, ठीक है। सुपरवाइजर की जो सैलरी वो 900 पर मंथ है, तो 900 आपका ये पर मंथ है। तो आपको क्या करना है, या तो आप पहले इसको मल्टीप्लाई बाई 12 कर लीजिए, नहीं तो आप पहले डिवाइड भी कर सकते हैं, डिवाइड बाई 2 जो भी आपके ऑपरेटर्स हैं इनसे आप ये क्या करेंगे, इनको आप डिवाइड कर लीजिएगा पहले। तो 900 पर मंथ है तो हम इसको पर मंथ रहने देते हैं। हमें सिर्फ एक सुपरवाइज़र की सैलरी जाननी है, ठीक है, और ये क्या ऑपरेट कर रहे हैं, टू ऑपरेटर्स को ऑपरेट कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, टू ऑपरेटर्स से इसको डिवाइड कर देना है। So 900 per month divide by two operators, okay, तो कितना आ जाएगा 450। और ये जो ऑपरेटर्स थे ना, ये दो मशीन्स को ऑपरेट कर रहे थे, ये दोनों एक दूसरे से ना रिलेट कर रहा है, ये वा-, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ऑपरेटर और सुपरवाइजर का, तो ये याद रखिएगा। तो पहले तो 900 पर मंथ को टू ऑपरेटर से डिवाइड करिएगा, 450 आएगा। उस 450 को अब टू मशीन से डिवाइड करना, क्यों? क्योंकि ये जो ऑपरेटर्स हैं ना, यही वाले ऑपरेटर्स हैं और ये ऑपरेटर टू मशीन्स ऑपरेट कर रहे थे, तो डिवाइड बाई टू मशीन भी होगा, तो आ जाएगा 225, ठीक है। क्या आएगा आपका 225 आ जाएगा आपका सुपरवाइज़र जो भी हैं इनकी सैलरी। ओके, इतना क्लियर हुआ होगा आपको। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या होगा। तो 200 आपका आएगा 25। ओके, तो डिवाइड करने पर आ जाएगा 225 और उसको जब हम 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 2700 आ जाएगा। ओके, ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन के नीचे हिंट दिया हुआ है कि अगर आप ऑपरेटर सैलरी इग्नोर करते हैं तब क्या आता है, और अगर आप इंक्लूड करते हैं ऑपरेटर सैलरी को तब क्या आंसर आएगा। तो मैं प्रॉपर इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही बताऊंगी, कुछ भी इग्नोर नहीं करूंगी। ऑपरेटर के अकॉर्डिंग ही हम फाइंड आउट करेंगे कि आंसर हमारा कितना आएगा। क्लियर। नेक्स्ट हम पॉइंट देखते हैं, each machines consume 4 units of power per hours at the rate 30 rupees per 100 units. आप यहाँ पर ये क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पे कह रहा है जो मशीन है वो 4 यूनिट्स कंज्यूम कर रही है, एक मशीन, एक मशीन 4 यूनिट कंज्यूम कर रही है एक घंटे में, ठीक है, पर आवर मीन्स एक घंटे में 4 यूनिट कंज्यूम करती है। और यहाँ पर एक यूनिट का जो प्राइस है वो है 30 रुपीज़ पर यूनिट, 30 रुपये पर यूनिट है।
Sorry thirty rupees per hundred units. Means अगर आप हंड्रेड यूनिट्स यूज़ करते हैं थर्टी रुपीज़ पे करेंगे। कितनी यूनिट्स यूज़ करेंगे? हंड्रेड, तो थर्टी रुपीज़ पे करेंगे, ठीक है। लेकिन हमने तो चार यूनिट से यूज़ किया ना, जो मशीन है हमारी उसने चार यूनिट यूज़ किए, तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको एक यूनिट का रेट पता करना होगा। तो एक यूनिट का रेट पता करने के लिए क्या करेंगे हम, thirty rupees divide by hundred units करेंगे तो एक यूनिट का रेट आ जाएगा। देन मल्टीप्लाई बाई फोर, तो करना क्या आपको, thirty rupees divide by hundred units multiply by four units, और जो भी आएगी कॉस्ट वो हो जाएगी आपकी फोर हंड्रेड यूनिट्स की। क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, insurance charges per year two hundred sixteen rupees. तो अब इंश्योरेंस चार्जेस एक साल का दो सौ सोलह दिया हुआ है ईजिली, और कोई मशीन का चक्कर भी नहीं, कितनी मशीन का है, क्या है, कितने घंटे, ऐसा कुछ नहीं है। तो हम दो सौ सोलह पूरा ले लेंगे, डिवाइड बाई एटीन हंड्रेड जो भी हमारे वर्किंग आवर्स हैं पर, पर ईयर के, उससे डिवाइड हो जाएगा। अब हम बात करते हैं rent of factory building rupees nine hundred per month. Factory building जो है उसका रेंट जो है वो नाइन हंड्रेड पर मंथ है। In all there are nine rooms in the building including managers room. ठीक है, यहाँ पर वो कह रहे हैं कि नाइन हंड्रेड पर मंथ उस बिल्डिंग का रेंट है और उसमें टोटल जो रूम है वो नौ, नाइन है। ठीक है, नौ रूम है वहाँ पे, नाइन रूम्स हैं उस बिल्डिंग में, उसमें से एक है आपका मैनेजर का रूम जो कि इसमें इंक्लूडेड है। Okay, and sixteen machine operate in eight rooms, उसमें सोलह मशीन से किसमें है और आठ रूमों में सोलह मशीन्स ऑपरेट की जाती हैं। देखिए नौ रूम है, नौ रूम में से एक रूम में आपके मैनेजर रहते हैं, फैक्ट्री के जो भी मैनेजर हैं वो रहते हैं, बाकी के बच गए जो एट रूम्स, आठ रूम, आठ रूम में क्या हो रहा है, मशीन्स रखी हैं जिन्हें ऑपरेट किया जाता है। कितनी मशीन्स है, सोलह मशीन्स है। तो इसका कैलकुलेशन हम क्या करेंगे, रेंट फाइंड आउट करने के लिए इस तरीके से करेंगे। तो अब चलिए हम करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व और देखते हैं कि कैसे इसका आंसर हम फाइंड आउट करेंगे। ओके, स्टार्ट करते हैं। ये तो हमने यहाँ पर शीट ले ली है और क्वेश्चन को हम करने वाले हैं फाइंड आउट। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ उसकी कॉस्ट को लिखने के लिए। तो हम सभी को पता है जब हम operating sorry machine hour rate find out करते हैं तो सबसे पहले हम लेते हैं क्या, स्टैंडिंग चार्जेस। क्या लेते हैं, स्टैंडिंग चार्जेस, जो कि ज़्यादातर फिक्स्ड होते हैं और करने ही होते हैं। सेकेंड आता है आपका वेरिएबल चार्जेस, दोनों ही हमने यहाँ पर लिख लिया है। ठीक है, चलिए ब्लर क्यों हो गया। ओके, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन की। सबसे पहले हमने मशीन की कॉस्ट देख ली थी, क्या है कॉस्ट ऑफ मशीन है नाइनटीन थाउजेंड। ठीक है, आपको क्वेश्चन तो याद हो गया होगा, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था आपको। तो हम सबसे पहले डेप्रिसिएशन फाइंड आउट कर लेते हैं। नाइनटीन थाउजेंड मशीन की कॉस्ट है, इंस्टॉलेशन चार्जेस है फिफ्टीन हंड्रेड के, और जो आपके इंस्टॉलेशन चार्जेस है फिफ्टीन हंड्रेड है, स्क्रैप वैल्यू है पच्चीस सौ की। कितनी है स्क्रैप वैल्यू, पच्चीस सौ, तो ये माइनस हो जाएगा यहाँ से। क्लियर। और एक चीज़, आप जब कभी भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो जो भी वर्किंग आवर्स होते हैं ना, ईयरली मशीन का जो भी वर्किंग आवर था, हम ये जैसे अट्ठारह सौ यहाँ पर है तो हम उसको यहाँ पर ऊपर नोट डाउन कर लेते हैं। एटीन हंड्रेड जो है वर्किंग आवर्स है मशीन के, तो ये याद रखिएगा आप, ठीक है। तो हेल्प हो जाएगी, सामने रहेगा बहुत ईजी हो जाएगा हमारे लिए, ठीक है। तो हम इस तरीके से इसकी वैल्यू को हम फाइंड आउट कर लेंगे। पहले तो मशीन की वैल्यू को ये आपको कर लेना है and divide by life time of machine. तो लाइफ टाइम ऑफ मशीन की बात करें तो टेन ईयर्स उसकी लाइफ टाइम थी, वर्किंग आवर्स है एटीन हंड्रेड, तो टेन ईयर्स, ठीक है, और मल्टीप्लाई बाय एटीन आवर्स ये पर ईयर है। एटीन हंड्रेड जो है ये ईयरली हैं आपके, पर एनम आवर्स हैं, सॉरी पर एनम ये घंटे हैं, ठीक है, अठारह सौ घंटे हैं। और तो फिर अगर एक साल में मशीन आपकी अठारह सौ घंटे चल रही है तो दस साल में कितनी चलेगी, तो इसको आप इस तरीके से करेंगे, इनको पहले ऐड और लेस कर लीजिएगा तो ये आ जाएगा आपका twenty thousand five hundred, then then minus करेंगे टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड को तो आ जाएगा आपका एटीन थाउजेंड, ठीक है, एटीन थाउजेंड आ जाएगा। इसको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे टेन ईयर्स और per year eighteen hundred hours machine work कर रही है, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन थाउजेंड आवर्स आ जाएगा, ये घंटे में आ जाएगा आपका। तो जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा वन रुपीज़, तो हम इसको यहाँ इस कॉलम के बाहर लिख लेते हैं वन रुपीज़। क्लियर, डेप्रिसिएशन हमारा आ गया, इस तरीके से आएगा। क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। एनुअल रिपेयर फोर फिफ्टी है, आपके पास जो एनुअल रिपेयर है ना वो फोर फिफ्टी है। एनुअल रिपेयर मीन्स ईयरली है चार सौ पचास, और आपकी जो मशीन है वो ईयरली कितना वर्क कर रही है एटीन हंड्रेड आवर्स, तो इसी से हम कर देंगे इसको डिवाइड। जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा आपका point two five, okay, point two five. Clear हो रहा होगा, रिपेयर समझ में आ गया आपको। चलिए नेक्स्ट रिपेयर हो गया आपका। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं क्या हो सकते हैं इसमें। सो नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें आपका, तो यहाँ तक हमारा हो गया रिपेयर हो गया। Water charges hundred litre per working hour and rupees fifty पैसे पर थाउजेंड लीटर वाटर। तो ये हम देख लेंगे यहाँ पे वाटर चार्जेस क्या हैं। वाटर चलिए फिफ्टी पैसे है एक हज़ार लीटर का, फिफ्टी पैसे जो है ये किसका है, एक हज़ार लीटर, तो इसको मैं पॉइंट फाइव पॉइंट फिफ्टी कर लेती हूँ और ये एक हज़ार लीटर का रेट है। तो जब कभी भी इस तरीके से अमाउंट गिवन होते हैं ना कि इतने लीटर का है, तो आपको क्या करना, अमाउंट को उतने लीटर से डिवाइड करना है। तो फिफ्टी पैसे थाउजेंड लीटर का है, तो डिवाइड करेंगे तो एक लीटर का पता चल जाएगा, और हमने हंड्रेड लीटर यूज़ किया है, तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा पॉइंट ज़ीरो फाइव। इस पॉइंट ज़ीरो फाइव को हम यहाँ बाहर लिख देंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका वाटर का अमाउंट पॉइंट ज़ीरो फाइव, ये हो जाएगा आपका वाटर का अमाउंट। क्लियर हो रहा होगा ना किस तरीके से आ रहा है, पॉइंट ज़ीरो फाइव।
क्योंकि यहाँ पे साफ साफ कहा था water 100 litre per working hour means एक घंटे में, ठीक है, 100 लीटर यूज़ करते हैं। अब 50 पैसे है पर 1000 लीटर का, तो 50 पैसे divide by 1000 litre and multiply by 100 litre. Okay, समझ में आ गया कैसे आया। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। One operator employed at rupees 400 per month operates two machines. अब यहाँ पर जो ऑपरेटर हैं, क्वेश्चन जो आपकी बुक में गिवन है ना, मैं उसकी फ़ोटो भी शेयर कर दूंगी यहाँ पर। तो वहाँ हिंट में कहा कह रहा है कि अगर ऑपरेटर्स को आप इग्नोर कर देते तो हम क्यों इग्नोर करें हैं, तो हम इसको इंक्लूड करेंगे। और उसके अकॉर्डिंग जो आपका आंसर आ रहा है ना वो दे रखा है 5.78, और मैं वो 5.78 ही फाइंड आउट आप, करके आपको बताऊँगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। ऑपरेटर सैलरी कितने थी, 400 पर मंथ, ठीक है, 400 पर मंथ है तो इसको मल्टीप्लाई बाई 12 कर सकते हैं, तो कितना हो जाएगा 4800 हो जाएगा, बारह चौका अड़तालीस। अब टू मशीन्स ये ऑपरेट कर रहे हैं, हमें सिर्फ एक मशीन की कॉस्ट फाइंड आउट करनी होती है पर आवर। ओके, तो क्या करना होगा, डिवाइड बाई टू मशीन्स, तो कितना आ जाएगा आपका ये टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ जाएगा ये। किसका, ऑपरेटर सैलरी आ जाएगी आपकी 2400। क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, one supervisor employed at rupees nine hundred per month supervisors two operates, operators. तो ये वाला पॉइंट इस पॉइंट से बिलोंग कर रहा है, ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, ये इससे रिलेटेड है, ठीक है। तो अब आपको सुपरवाइजर की सैलरी भी फाइंड आउट करनी है, तो वो भी देख लीजिए। सुपरवाइज़र सैलरी 900 है, ठीक है। तो आप चाहें तो 900 पर मंथ है, तो आप इसको पहले पर मंथ है तो पर मंथ मल्टीप्लाई बाई 12 कर लीजिए। अगर कैलकुलेशन इजी करनी हो तो, तो आप इसको डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई बाई 12 कर सकते हैं अगर आपको ये इजी लगता है। या फिर आप क्या कर सकते हैं, पहले डिवाइड कर लीजिए। पहले देखिए कितने हैं, 900 पर मंथ, और ये जो सुपरवाइज़र हैं दो ऑपरेटर को सुपरवाइज कर रहे हैं, दो ऑपरेटर्स को सुपरवाइज कर रहे हैं, तो हम पहले डिवाइड बाई 2 ऑपरेटर्स कर लेते हैं, ठीक है। क्या कर लेते हैं हम यहाँ पर, डिवाइड बाई 2 ऑपरेटर्स, तो कितना हो जाएगा आपका ये 450। अब ये 2 ऑपरेटर्स वाला ये जो पॉइंट है ये इससे रिलेटेड है, तो ये जो टू ऑपर, ये जो वन ऑपरेटर है, एक ऑपरेटर दो मशीन को ऑपरेट कर रहा था, एक ऑपरेटर दो मशीन को ऑपरेट कर रहा था, तो अब दो मशीन से भी डिवाइड करेंगे। कैसे डिवाइड करेंगे आप, 2 मशीन से इसको आप फिर से डिवाइड करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, 225 आ गया। क्लियर हो रहा है पॉइंट आपको, ठीक है। तो पॉइंट टू पॉइंट समझने की कोशिश करिएगा। Supervisor salaries 900। अब एक सुपरवाइजर टू ऑपरेटर को सुपरवाइज कर रहे हैं, two operators, uh, sorry, two opera-, uh, operator को ये सुपरवाइज कर रहा है एक सुपरवाइजर, और जो एक ऑपरेटर है वो टू मशीन्स को ऑपरेट कर रहे हैं। तो डिवाइड पहले किससे करेंगे, 900 डिवाइड बाई टू ऑपरेटर्स, जो आएगा 450 डिवाइड बाई टू मशीन्स। अब ये 225 जो आया है ये पर मंथ है, ये पर मंथ है तो इसको हम एनुअली मीन्स ईयरली कर लेंगे। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे ना तो आएगा बारह पंचे साठ को ज़ीरो, बारह दूनी चौबीस और छः थर्टी को ज़ीरो, फिर, फिर बारह दूनी चौबीस प्लस तीन ट्वेंटी सेवन हंड्रेड। तो इनका कितना आ जाएगा, उप सुपरवाइज़र की सैलरी कितनी आ जाएगी एक सुपरवाइज़र की, 2700 ईयरली। क्लियर हो गया पॉइंट। एक ऑपरेटर की सैलरी ईयरली 2400, एक सुपरवाइज़र की yearly salary 2700। Clear point. Next point देखते हैं हम। Each machine consume 4 units of power per unit per hour at the rate rupees thirty per hundred units. ठीक है, तो ये था आपका पावर वाला पॉइंट। अब देखिए, आप जब आपकी जो मशीन है वो जब काम कर रही है, एक मशीन की बात करें, वो 4 यूनिट्स कंज्यूम करती है। ठीक है, एक घंटे में 4 यूनिट कंज्यूम कर रही है, कितने में, एक घंटे में। अब यहाँ पे 30 रुपये जो है वो 100 यूनिट का रेट है, हमें तो 4 यूनिट का चाहिए, तो क्या करेंगे, 30 rupees divide by 100 units multiply by 4 units. तो हम पावर को वेरिएबल चार्जेस में शो करते हैं, तो हम यहाँ पर शो कर देते हैं। अभी तक तो हाँ नहीं किया हुआ है। तो कितना था, 30 रुपीज़, ये कितने यूनिट्स के लिए है, 100 यूनिट्स के लिए। तो डिवाइड करके एक यूनिट का रेट पता करेंगे, 30 रुपये 100 यूनिट के लिए, तो एक यूनिट के लिए कितने रुपए होंगे, तो वो डिवाइड करने पर आ जाएगा और फिर मल्टीप्लाई कर लीजिएगा 4 यूनिट से जो आपने यूज़ की है एक घंटे में। तो ये आ जाएगा आपका कितना, 1.2। तो इस 1.2 को हम यहाँ पर भी लिख देंगे। क्लियर, ये वेरिएबल चार्जेस आपके आ गए हैं। और चलिए आगे देखते हैं क्या चीज़ें हैं। मशीन हो गई, इंश्योरेंस चार्जेस यहाँ पे देख रहे हैं ना आप, दिया हुआ है क्या, insurance charges per year two sixteen, two hundred sixteen. तो इंश्योरेंस हमेशा हम यहाँ पे शो करते हैं, तो हम यहाँ पे शो कर देंगे इंश्योरेंस चार्जेस। इंश्योरेंस 216, इंश्योरेंस आ गया 216, ये 2700, ये 2400। क्लियर हो गया होगा ये पॉइंट। अब हम आगे देखते हैं। ओके, अब क्वेश्चन को हम आगे देखते हैं, आगे क्या होगा। देखिए, rent of factory building 900 per month, in all there are 9 rooms. तो क्या करना है आपको, और इसमें कह रहा है कि जो मैनेजर का रूम है वो इंक्लूडेड है, तो हमें मैनेजर से कोई मतलब नहीं, हमें मशीन से मतलब है। तो 8 रूम में आपकी मशीन से जो ऑपरेट की जा रही है, तो क्या करना होगा, 900 divide by 9 rooms, total room से डिवाइड कर दीजिएगा तो एक रूम का रेंट आ जाएगा। हमें 8 रूम लेना है क्योंकि हम मशीन से जो रिलेटेड रूम्स हैं वो 8 रूम्स है, तो मल्टीप्लाई बाई 8 रूम्स। ओके, इसके बाद जो भी आता है, तो चलिए इतना कर लेते हैं हम लोग पहले।
चलिए रेंट यहाँ पर आता है आपका स्टैंडिंग चार्जेस में। ओके, रेंट कितना था? 900। कितने रूम्स के लिए? 9 रूम्स के लिए, ये याद रखिएगा। हमें कितने का चाहिए? 8 रूम्स के लिए, क्योंकि हमारी मशीन्स जो है ना वो 8 रूम्स में रखी हुई हैं। तो जब आप ये इतना कर लेते हैं तो आपका कितना आ जाता है? 800 आ जाता है। कितना आएगा बच्चे? 800 आएगा। क्लियर? कितना हो जाएगा? 800। अब चलिए 8 रूम्स में कितनी मशीन्स है? 16 मशीन्स है। कितनी है 8 रूम्स में? 16 मशीन। हमें सिर्फ एक मशीन का 1 आवर का कॉस्ट फाइंड आउट करनी होती है। तो 16 मशीन्स का तो हमें क्यों लेनी है 16 मशीन का? क्योंकि वो जो 800 आया ना वो 16 मशीन का रेंट है, हमें एक मशीन का चाहिए। तो अब डिवाइड बाई 16 भी करेंगे। क्या करेंगे? डिवाइड बाई 16 मशीन्स, कितना आ जाएगा? 50 रुपीज़। एक मशीन का पर मंथ है, क्योंकि ये पर मंथ था ना 900 रुपये, ये पर मंथ आया है 50 रुपये। तो अब एक मशीन पे ईयरली रेंट कितना आएगा? तो मल्टीप्लाई बाई 12 करिएगा। तो इतना जब आप कैलकुलेशन कर लेते हैं तो ये कितना आ जाएगा आपका? बारह पंचे साठ मीन्स छः सौ रुपये ये आ जाएगा। अब क्या करना है हमें, एक घंटे की कॉस्ट फाइंड आउट करनी है। स्टैंडिंग चार्जेस ये जो आप देख रहे हैं ये तो सब पूरा का पूरा ईयरली है ना, तो हमें एक घंटे की चाहिए। तो मीन्स वर्किंग आवर से जो ईयरली थे इनको डिवाइड, इससे डिवाइड करना है। तो पहले तो आप इनका सबका टोटल कर लीजिए। टोटल कैसे करेंगे? ये 2400 पकड़िए, ठीक है, क्या पकड़िए? 2400 पकड़िए। फिर ये 2700 भी पकड़ लीजिए, ऐड करिए इसको करिएगा, ओके। फिर इनको पकड़िए, कहाँ गए इंश्योरेंस महाराज, 216 रुपये। फिर आपको ये रेंट है, ये कितने हैं? 600 रुपये, इनको भी पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद इन तीन चारों को आपस में क्या करना है, हमें ऐड कर देना है। तो जब आप इसको ऐड करेंगे ना, तो ऐड करने पर आएगा टोटल इनका आएगा 5916। वीडियो बहुत लंबी हो जाती है इसलिए मैंने ये कैलकुलेशंस कर पहले से कर रखी होती हैं, तो फटाफट मैं कर लेती हूँ, ठीक है। बीच बीच में मैं एडिटिंग में इसको हटा दूँगी, तो आप वो क्या करेंगे, इसको एक बार आप अपने से करने की भी कोशिश कीजिएगा, मेरे भरोसे नहीं, ओके। एक बार कोशिश करिएगा मैंने सही किया है या नहीं किया है कैलकुलेशन। 5916 आएगा, ओके। एंड क्या करना होगा आपको, डिवाइड बाय इस टोटल अमाउंट को टोटल वर्किंग आवर से, जो पर ईयर में टोटल वर्किंग आवर है 1800, इनसे डिवाइड करना है, ठीक है। किससे डिवाइड करना है? वर्किंग आवर से, जो कि कितना है 1800 आवर्स हैं, इससे डिवाइड करना है आपको। तो डिवाइड करने पर आएगा आपका 3.28, और भी आएगा तो हम 2 डिजिट तक लेते हैं, 3.28। तो जो स्टैंडिंग चार्जेस का जो टोटल अमाउंट आ जाएगा आपका, वो आ जाएगा कितना, 3.28 per hour cost of one machine, okay. एक मशीन की पर आवर में स्टैंडिंग चार्जेस ईयरली लेती है कितनी कॉस्ट, 3.28 एक घंटे की। अब इन सबको आपस में इनको क्या करना है, हमें ऐड करना है।
तो ऐड करिएगा थ्री पॉइंट टू एट, यहाँ पर मैं लिखती चली जाती हूँ और आप फटाफट ऐड करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। थ्री पॉइंट टू एट फिर प्लस वन रुपीज़, ठीक है, फिर प्लस पॉइंट टू फाइव, फिर प्लस पॉइंट ज़ीरो फाइव, फिर plus point sorry one point two, इनको ऐड करना है आपको। तो कितना हो जाएगा, पाँच पाँच दस और आठ अट्ठारह को आठ हो जाएगा, फिर दो दो चार दो छः और एक सात हो जाएगा और ये तीन दो पाँच हो जाएगा। तो आपका आंसर आ रहा है फाइव पॉइंट सेवन एट। आंसर कितना आ जाएगा बच्चे, फाइव पॉइंट सेवन एट। तो हम यहाँ पर क्या लिखते हैं, Machine Hour Rate क्या आ जाएगा आपका, Machine Hour Rate कितना आ जाएगा, cost of machine hour rate. यहाँ पर आप कॉस्ट ऑफ भी लिख सकते हैं, कितने एम एच आर आएगी आपकी, फाइव पॉइंट सेवन एट। इस तरीके से आपका ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर हम फाइंड आउट कर लेंगे। मुझे यकीन है मैंने आपको हर एक पॉइंट को अच्छे से एक्सप्लेन किया होगा, अच्छे से समझाने की कोशिश की है। सो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको समझ में आ गया है, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं आपको, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। कोई भी डाउट है या किसी भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पेज पर आकर बता सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि वीडियो के थ्रू आपकी मदद हो सके। आ, ये जो वीडियो है बच्चे ने मुझसे एक दो दिन पहले रिक्वेस्ट की थी, बट मौसम ख़राब होने की वजह से नेटवर्क इशू था तो वीडियो अपलोड नहीं हो पाई, पर आज आपको ये वीडियो मिल जाएगी तो आप आसानी से इस वीडियो को देख पाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and thank you so much for watching this video.